नमस्कार, CAPITAL TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर Haryana की राजनीति से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जहां Haryana के अगले मुख्यमंत्री का चयन हो चुका है। Nayab Singh Saini Haryana के अगले मुख्यमंत्री होंगे। विधायक दल की बैठक हुई और बैठक में Nayab Singh Saini के नाम पर मुहर लग गई है। बता दें आपको कि आज शाम पांच बजे Nayab Singh Saini मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, देखिए ये Nayab Singh Saini है, manohar lal khattar के बेहद करीबी माने जाते हैं और बताया जा रहा है कि manohar lal khattar ने ही Nayab Singh Saini का नाम जो है वो सजेस्ट किया और इनके नाम पर मुहर लग गई। कुरुक्षेत्र से सांसद है, आरएसएस से भी इनका अच्छा रिश्ता है, तो कुल मिलाकर एक नया चेहरा अब Haryana में देखने को मिलेगा। मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान हो चुका है। इस बड़ी खबर पे ताजा अपडेट के साथ मेरे साथ जुड़े हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. क्यों Nayab Singh Saini को चुना गया, क्या कुछ रणनीति बना रही है बीजेपी Haryana में?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी शॉक देने में वो माहिर है। तमाम पॉलिटिकल पंडित जो है वो धाराशाही। आधे घंटे पहले तक हम लोगों के पास एक खबर थी कि कोई बदलाव नहीं होने वाला है, रीएडजस्टमेंट होगा, हम लोगों ने भी कह दिया। लेकिन अचानक से खबर आती है कि नहीं, वहां तो मामला अलग है। तो आप ये समझिए कि किस तरह के वर्किंग कल्चर में भारतीय जनता पार्टी काम करती है। कांग्रेस पार्टी में अगर कोई बदलाव इस तरह का होना होता है, तीन दिन पहले मीडिया वालों को मालूम हो जाता है। यहां जब तक फैसला हुआ नहीं तब तक मीडिया वाले भी, हम लोग सारे लोग अंधकार में थे और अचानक से एक नायाब फैसला कि Nayab Singh Saini वो मुख्यमंत्री होंगे, तब तो सोचना पड़ेगा कि भाई ऐसी क्या बात है, क्यों बदलाव किया जा रहा है। दो कारण, भारतीय जनता पार्टी दस के दस स्कोर करना चाह रही है Haryana से और उस पे वो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहती। तो पहला जो इमीडिएट टारगेट है कि आप लोकसभा के दौरान दस के दस सीट Haryana में कैसे जीतेंगे, और दूसरा जो एम है वो ठीक कुछ दिन बाद Haryana में भी चुनाव होंगे और उस चुनाव में वापस भारतीय जनता पार्टी की सरकार कैसे बने उसकी पूरी तैयारी है।
लेकिन आपने दस सीटों का जिक्र किया तो पिछली बार भी Haryana में बीजेपी को दस की दस सीटें आई थी, लेकिन क्या ऐसी दिक्कत हो गई कि गठबंधन तोड़ना पड़ा, मुख्यमंत्री का चेहरा बदलना पड़ा? क्या रणनीति, क्या विधानसभा चुनाव को देखते हुए ये फैसला लिया गया है?
देखिए, इसको कहते हैं जो काम प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात में किया, उत्तराखंड में किया, और ये बड़ा ही सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट प्रधानमंत्री करते हैं कि अगर कोई नेता भाई लंबे साल, भाई कोई व्यक्ति 9 साल तक मुख्यमंत्री है, इनफ, बहुत ये, ये, ये नहीं कहा जा सकता। और खट्टर साहब ऐसे कोई अनपॉपुलर लीडर नहीं है, लेकिन हाँ आपको फिर से परफॉर्मेंस उसी तरह की रिपीट करनी है, फिर से सरकार बनानी है,
और बीजेपी हर किसी को मौका देती है।
तो इसलिए हर किसी को आपको बार-बार इसमें कुछ बदलाव करने की आवश्यकता होती है। अब भारतीय जनता पार्टी Haryana के अंदर वो जाटों के वोट के ऊपर आधारित नहीं है, बल्कि भारतीय जनता पार्टी जाट के खिलाफ जो पोलराइजेशन होता है उसके ऊपर अपनी रणनीति बनाती है। अब नायब सिंह सैनी साहब, इनका नाम विधायकों की मीटिंग में स्वयं manohar lal khattar ने ही प्रपोज किया और सर्वसम्मति से, हालांकि सर्वसम्मति नहीं थी उसमें जो है विज साहब नाराज होकर के बाहर निकल गए,
बताया जा रहा है कि उन्होंने अपनी गाड़ी वाड़ी सब कुछ वापस कर दिया है।
सब कुछ वापस कर दिया है। और वो जो है वो तो खैर राजनीति है, उसमें विरोध भी जो है वो होगा। उनको लग रहा था कि भाई उनको जो है वो आ, मुख्यमंत्री का चेहरा बनाया जाएगा, लेकिन अब दिक्कत क्या है कि अभी वो भारतीय जनता पार्टी ये कांग्रेस की तरह तो है नहीं, आप नाराज होकर के अपना ही नुकसान कर लेंगे। लेकिन विज साहब की एक इमेज है सही को सही, गलत को गलत कहने की। अब ये फैसला दिल्ली में लिया गया कि नायब सिंह सैनी होंगे मुख्य मुख्यमंत्री, तो किस वजह से लिया गया? सैनी समुदाय, इसका इंपैक्ट आप ये समझिए 24% ओबीसी है Haryana के अंदर, वहां आपको जो वोट मिलेगा सो मिलेगा, लेकिन सैनी समुदाय वो काफी बड़ी संख्या में वेस्टर्न यूपी और इस इलाके में भी है। तो आपने एक मैसेज दे दिया ठीक वैसा ही कि जैसे मध्य प्रदेश के अंदर आपने एक यादव जी को बना दिया मुख्यमंत्री और उनको आप ले जा रहे हैं यूपी, उनको ले जा रहे हैं आप बिहार, ये बताने के लिए कि भाई यहाँ तो पारिवारिक पार्टी हमारे यहाँ परिवार से नहीं है, लेकिन फिर भी यादवों को हमने बना दिया। तो ये सैनी साहब आरएसएस से जुड़े हुए हैं। बाकी बात आपने बताई ही कि किस तरीके से शुरू से संगठन और सैनी समुदाय को अपने साथ रखने के लिए भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष इनको बनाया गया और अब उनको मुख्यमंत्री बनाया गया। तो आप ये देखिए कि एक तीर से कई सारे शिकार एक साथ प्रधानमंत्री मोदी ने किया। एक कि ओबीसी वोटर्स जो है वो उनको जो है आपने अपने साथ किया।
दूसरी तरफ आपने एक और काम किया कि Haryana के साथ साथ वेस्टर्न यूपी में भी आपने अपनी पकड़ मजबूत की। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो खट्टर साहब को लेकर के एक फटीगनेस जनता में, लोग कुछ कुछ दिनों के बाद चेहरा बदलना चाहते हैं। जैसे उत्तराखंड में बड़ी खराब हालत थी, लेकिन आपने एक नए संगठन से जुड़े हुए व्यक्ति को, धामी साहब को आपने बना दिया और एक साल का टाइम बहुत ही, इसको कह सकते हैं कि ज्यादा है कि एक व्यक्ति अपनी काबिलियत को वो प्रूव कर सकता है। तो धामी साहब ने काबिलियत प्रूव किया और इतिहास रच दिया। वहां पे सरकारें रिपीट नहीं होती हैं, लेकिन वहां पर रिपीट हुई। बीजेपी बहुत ही प्रचंड बहुमत से जो है वो जीत करके फिर से सरकार बनाई। तो टारगेट दो, एक लोकसभा के अंदर 10 की 10 सीटें कैसे आए, तो 10 की 10 सीटें आने के लिए ये जरूरी था। अब ऐसा जो, जो टूट की जो मेन वजह थी कि जेजेपी जरूरत से ज़्यादा ही वो डिमांडिंग थी, वो ज़्यादा सीटों की मांग कर रही थी, तो उनको कहा गया कि भैया आप बिल्कुल अपना फैसला खुद लें, हम अपनी सरकार अपने से बना रहे हैं, अब आपको तय करना है कि आपको इंडी गठबंधन के साथ रहना है कि आपको कांग्रेस पार्टी के साथ जाना है। तो ये एक तो ये खबर, दूसरी तरफ ये खबर आ रही है कि जेजेपी टूट की कगार पे है, पांच-पांच विधायक जो है वो, माने आधे विधायक जो है वो विद्रोह कर चुके हैं। तीसरी बात, कांग्रेस पार्टी के अंदर उसके भी विधायक जो है वो गायब नजर आ रहे हैं। तो आपने क्या किया, आपने एक ऐसा, ऐसी रणनीति आपने बनाई कि जिससे आप 10 के 10 जो परफॉर्मेंस है उसको भी रिपीट कर सकते हैं। जो इधर उधर जा रहे हैं खट्टर साहब की वजह से, उसको आप अपनी तरफ लेकर के आएंगे। अब एक मसला बचा हुआ है कि डिप्टी सीएम कौन हो, ये अभी तक इसकी खबर आई नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है कि ये जो
बताया जा रहा है दो, दो टिप, डिप्टी सीएम होंगे।
दो डिप्टी सीएम जो फॉर्मूला चल रहा है राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, जो, अ, मध्य प्रदेश में, तो दो डिप्टी सीएम उसकी जगह जो है वो वहां पे ये तलाशेंगे और वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट होगा।
खैर कुछ ही देर में ये भी तस्वीरें साफ हो जाएगी, क्योंकि खबर है कि आज शाम पांच बजे ही नई सरकार का गठन हो जाएगा, मुख्यमंत्री पद का शपथ भी हो जाएगा। लेकिन जब जब किसी सिटिंग सीएम को हटाया गया है तो सवाल उनके राजनीतिक करियर को लेकर हो जाता है। तो अब मुख्यमंत्री, अ, manohar lal khattar, उनका आगे क्या होगा? क्या उन्हें कैबिनेट में लाया जाएगा या उनको लेकर कोई बड़ा फैसला लिया?
अब तो बात बिल्कुल साफ है कि अब उनको लोकसभा चुनाव लड़ना पड़ेगा। अब लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, अब दिल्ली में आएंगे तो जैसे शिवराज सिंह चौहान को भी लोकसभा चुनाव लड़वाया जा रहा है, वसुंधरा राजे से भी कहा जा रहा है कि लोकसभा चुनाव लड़े, हालांकि वो मना कर रही है, शिवराज सिंह चौहान शायद लड़े, ये भी, अ, इनको भी लड़ेंगे, ये भी लड़ेंगे, और जब सरकार बनेगी तो ऑब्वियसली इनको जो है कैबिनेट में जो है जगह मिलेगी। तो ये तो उनकी बात हो गई। लेकिन एक और चीज जिस पे नजर रखनी जरूरी है वो कि तमाम कैबिनेट के लोगों ने भी इस्तीफा दिया।
तो इसका मतलब है बड़े लेवल पे बदलाव होगा। मंत्रियों में आप देखेंगे कि नए चेहरे आ रहे हैं। अब ये नए चेहरे कौन होंगे, किस तरह का वो, हाँ यस बिल्कुल फेरबदल किया जाएगा, डिपार्टमेंट बदला जाएगा।
कुछ फेरबदल भी किया जाएगा।
तो आप एक तरह से समझिए कि नई सरकार ठीक गुजरात में जिस तरीके से किया गया था,
लेकिन ये जो तैयारी दिख रही है, एक ही दिन में manohar lal khattar का इस्तीफा देना, नया मुख्यमंत्री का नाम आना, वो भी कैबिनेट के साथ इस्तीफा देना और आज ही शपथ ग्रहण, ये तैयारी तो आज की नहीं है, पिछले कई दिनों से चल रही है।
यही मैं कह रहा हूं कि प्रधानमंत्री मोदी का वर्किंग स्टाइल बड़ा अजूबा है। किसी को कानो कान खबर नहीं थी सवेरे तक, जब तक उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया कि इतना बड़ा बदलाव Haryana के अंदर रातों रात होना है। अब जब उन्होंने इस्तीफा दे दिया तो यह भी किसी को मालूम नहीं था कि भाई नायब सिंह को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। खबर ये आ रही थी कि भाई सारे लोगों ने इस्तीफा दिया है, फिर से वो शपथ लेंगे, मुख्यमंत्री का बदलाव नहीं होगा। लेकिन अब अंततोगत्वा ये मालूम चल रहा है कि एक तो बड़ी प्लानिंग के साथ, बड़ी तैयारी के साथ
वो भी जब कल पीएम मोदी खुद Haryana में थे, खट्टर के साथ थे, तमाम मंत्री भी मौजूद थे मंच।
और, और तारीफ कर रहे थे कि भाई बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत सारा सब कुछ हो रहा है। यही स्टाइल है प्रधानमंत्री मोदी का और यही उनको बाकी राजनेताओं से बिल्कुल अलग करता है।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो वाकई में पीएम मोदी ने बड़ा मास्टर स्ट्रोक जो है वो Haryana को लेकर चला है। किसी को कानो कान खबर ही नहीं थी, लेकिन बड़ा बदलाव Haryana में देखने को मिल रहा है। सुबह सुबह manohar lal khattar ने अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया, पूरी कैबिनेट के साथ इस्तीफा दिया। उसके बाद अब विधायक दल की बैठक में एक नए मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान हो चुका है। Nayab Singh Saini अब Haryana के अगले मुख्यमंत्री होंगे, मोहर लग चुकी है और पांच बजे शपथ ग्रहण का कार्यक्रम भी रखा गया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, CAPITAL TV.